Welcome student, आप सभी का स्वागत है मेरे Dishtam एजुकेशनल चैनल पे। मैं निहारिका आज नए टॉपिक के साथ उपस्थित हूँ। आपने हाल ही में देखा होगा कि आज ही फ्राइडे को प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा अटल सेतु का इनॉग्रेशन किया गया है, जो भारत के लिए गौरव की बात है। यह ब्रिज जो है ये सबसे LONGEST SEA BRIDGE होगा भारत का, जिसकी टोटल लागत 12,700 करोड़ की है। आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे ये मैप को। ये जो ब्रिज बनाई गई है ये मुंबई से नवी मुंबई को कनेक्ट करेगी, ठीक है। ये टोटल जो ब्रिज है ये 21.8 किलोमीटर की होगी, जो कि मुंबई के सेवरी से चिरले को जोड़ेगी, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया कि ये मुंबई, ये जो ब्रिज है ये इसको हार्बर लिंक बोला जाता था पहले, जब ये बना था ना तो इसे हार्बर लिंक के नाम से जाना जाता था, जो बाद में इसका नाम अटल सेतु कर दिया गया, ठीक है। ये भारत की LONGEST SEA BRIDGE है, साथ ही ये लॉन्गेस्ट ब्रिज भी है। सी ब्रिज का मतलब क्या, जो समुद्र पे बना हुआ है, ठीक है। और <clears throat> ये ब्रिज जो है, ये जो अब ये पहले मतलब अगर मुझे मुंबई से, मुंबई से नवी मुंबई को अगर जाना होता था तो कितना घंटे लगते थे, 2 घंटे। और ये अब यहाँ से यहाँ जाने के लिए अगर हम इस ब्रिज के माध्यम से होके जाते हैं तो कितना मिनट लग रहा है अब, 20 मिनट। तो काफ़ी टाइम हमारा इससे बच जा रहा है, जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। साथ ही कई एरिया है जैसे वहाँ पे कनेक्टिविटी अगर हम लोग जाना हो तो ये फास्टर कर देता है ये ब्रिज, जैसे कि मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट या नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, या फिर मुंबई से अगर मुझे पुणे जाना हो, गोवा जाना हो या साउथ इंडिया जाना हो तो ये हमारा काफ़ी से टाइम सेव कर देता है, ठीक है। और ये जो ब्रिज बनने के जो स्टार्ट थी, मतलब कब से ये शुरुआत हुई है, तो ये 2016, दिसंबर 2016 से हुई है। याद रखिए, एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है कि इसका स्टार्ट कब हुआ था, यानी ये शुरुआत कब हुआ था, इसके माइलस्टोन कब रखा गया था। इसके साथ अगर <clears throat> ये भी ध्यान रखें कि अगर वर्ल्ड का पूछा जाए कि वर्ल्ड का सबसे LONGEST SEA BRIDGE कौन सा है, ठीक है, तो कौन सा है, हांगकांग जुहाई, हांगकांग जुहाई, ठीक है। और ये कितने किलोमीटर का है, तो ये 55 किलोमीटर का है। और ये कहाँ पर है, तो ये चाइना पे है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अच्छा, ये टॉपिक जो मैं बता रही हूँ ये सिर्फ प्रीलिम्स ओरिएंटेड है, चाहे आप MPPSC दे रहे हो, UPSC दे रहे हो, ठीक है। जैसे कि एमपी में सीधे सीधे क्वेश्चन आ जाएगा कि सबसे लॉन्गेस्ट सी ब्रिज कौन सा है हमारे भारत का, तो आप बता दीजिए, ठीक है ना, अटल सेतु है। अगर ये पूछ सकता है कि कितने किलोमीटर का है तो आप बता दीजिए 21.8 किलोमीटर का है, ठीक है ना, 28.1 किलोमीटर का है, ठीक है। और क्या क्वेश्चन बन सकता है इससे कि विश्व का सबसे बड़ा कौन सा है, तो हांग हांगकांग जुहाई है, ठीक है। और UPSC में क्या बन सकता है, UPSC में सीधे भैया एक ही पूछेगा, तीनों पॉइंट डाल देगा, लाइक पूछेगा कि अटल सेतु जो है ये लॉन्गेस्ट है कि बिगेस्ट है कि लार्जेस्ट है, ऐसा कुछ लिख दिया। फिर अगर हो सकता है ये पूछ दे कि 28.1 किलोमीटर का है या इसी को बदल के 21.8 किलोमीटर रख दे और बोले कि ओनली वन, ओनली टू, ओनली थ्री, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन UPSC प्रीलिम्स और MPPSC प्रीलिम्स और मैनी मोर लाइक आरआरबी या इसी टाइप के मतलब बैंकिंग या ssc इस टाइप के पेपर में जनरल नॉलेज के फॉर्म में, करंट अफेयर के फॉर्म में आ सकता है, ठीक है। Please like share and subscribe and hit the bell icon and कोई भी कमेंट हो तो ज़रूर से करिए, ठीक है। आपके क्वेश्चन को मैं ज़रूर से पढ़ूंगी और जो भी क्वेरी है उसको सॉल्व करने की ज़रूर से कोशिश करूंगी। आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।